गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर 2022 और डे है ट्यूसडे। तो लास्ट टाइम हमने जो वो यूरेशिया के बारे में डिस्कस कर लिया था। यूरेशिया का मतलब है यूरोप और एशिया। तो आज हम जो वो यूरोप और एशिया के बारे में जो वो अलग अलग से डिस्कस करने वाले हैं। मैंने बोला था कि एशिया को जब हम डिस्कस करेंगे तो अलग से किसी टॉपिक में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एशिया में जो वो बहुत कुछ है सीखने के लिए, जानने के लिए, बहुत कुछ जो वो यहाँ से पूछा जाता है। लास्ट टाइम हमने जो वो यूरेशिया की थोड़ी सी बात की थी। यूरेशिया का मतलब है जो कंट्री, ऐसे कंट्री जो कि यूरोप और एशिया दोनों में कंसिडर किए जाते हैं, दोनों में आते हैं। तो पाँच कंट्री के बारे में हमने डिस्कस किया था। एक छोटा सा रिकैप करते हैं, फिर डिस्कस करते हैं एशिया के बारे में। मैं इस कैमरे को यहाँ से हटा देता हूँ। देखिए, सबसे पहला कंट्री जो मैंने वो था रसिया, जिसकी कैपिटल मॉस्को है, ठीक है। दूसरा हो गया कजाकिस्तान, तीसरा हो गया अजरबैजान, चौथा हो गया जॉर्जिया, पांचवा हो गया टर्की। टर्की की जो कैपिटल है वो अंकारा है, जॉर्जिया की कैपिटल है तबलिसी और अजरबैजान की कैपिटल है बी ए बी यू, ठीक है, कुछ इस तरह से है। आप देखिए ज़रा इसको। कजाकिस्तान की है नूर सुल्तान, ठीक है। रसिया की जो वो रूबल है, ये आप सभी को पता है, ठीक है। तो इसमें जो हमने डिस्कस कर लिया था काफ़ी कुछ स्टेट ऑफ जिब्राल्टर के बारे में। जब हमने सॉरी ये तो हमने अफ्रीका में डिस्कस किया था स्टेट ऑफ जिब्राल्टर के बारे में कि अफ्रीका जो एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जो कि तीनों लाइन्स, जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हो गई, इक्वेटर हो गई, कैप्रिकॉन हो गई, इन तीनों से पास करता है। कौन सा continent? Africa continent. Sahara desert desert जो वो लार्जेस्ट हॉट डेजर्ट जो वो इसके अंदर ही है, ठीक है। लार्जेस्ट रिवर भी जो वो नील नदी इसी के अंदर है। लार्जेस्ट कंट्री जो वो अल्जीरिया है, इसकी स्मॉलेस्ट कंट्री जो वो आ, हमने डिस्कस किया था। तो आ, बहुत कुछ जो वो हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। लेक विक्टोरिया यहाँ पे फेमस लेक है, ठीक है। तो आज हम जो वो अपने टॉपिक पर जल्दी से आते हैं, एशिया। एशिया के बारे में सबसे पहले तो यही एक आ, पूछा जाता है कि कितना परसेंट है पूरे लैंड का, जितनी भी ज़मीन है हमारे अर्थ में, ठीक है। तो इसका जो वो लगभग थर्टी परसेंट या twenty nine point nine percent जो वो टोटल एग्जैक्ट जो वो ये क्या है, एशिया है। एशिया जो वो ट्वेंटी नाइन परसेंट है पूरे वर्ल्ड का, ठीक है। तो इसको आप याद रखिए। इसको अगर अप्रॉक्स जो वो ऐसे बोला जाता है कि वन थर्ड है। वन थर्ड का मतलब ऐसे जो आपको पता है कि thirty three point three three होता है, लेकिन यहाँ पे चलो अप्रॉक्स जो वो ले लेंगे कि वन थर्ड जो वो हमारा एशिया ही कवर करता है, ठीक है। जिसमें कि हमने बात की थी कि सबसे बड़ा जो वो आ, कौन सा है, आ, रसिया। तो हमने जो वो किस में काउंट कर लिया था, अफ्रीका सॉरी यूरोप में जो वो काउंट कर लिया था रसिया को, ठीक है। लेकिन जो हमारे एशिया का अगर सबसे बड़ा कंट्री है तो वो चाइना है। ये एरिया वाइज बात हो रही है अभी, हाँ पॉपुलेशन वाइज भी चाइना ही हुआ, ठीक है। और रसिया क्योंकि यूरोप में है तो आ, तो अगर हम बात करें सबसे छोटे कंट्री की हमारे एशिया में, तो वो मालदीव हो गया, जो हमारे साउथ वाली साइड है मालदीव, जिसकी कैपिटल जो वो आ, माले है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। इसमें जो वो बहुत ही फेमस फेमस डेजर्ट है जो पूछे जाते हैं। सबसे पहला डेजर्ट हो गया थार डेजर्ट, ठीक है, हमारे एशिया में है।
एक डेजर्ट हो गया गोबी मरुस्थल, गोबी डेजर्ट जो कि चाइना में है, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। एक जो वो अरेबियन डेजर्ट भी है, A R A B I A N, ठीक है, तो ये भी हमारे एशिया में पड़ता है। और हमारे एशिया की में जो वो सबसे ऊँची चोटी जो वो माउंट एवरेस्ट है, ये आप सभी को पता है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई जो वो एट एट फोर एट जो वो मीटर है। सबसे लंबी नदी की बात करें एशिया की तो यंगस्टे है, यंगस्टे, ठीक है, तो यंगस्टे जो वो ये चाइना में है सबसे लंबी नदी। इंडिया की भी बात करेंगे, इंडिया की सबसे लंबी नदी जो वो गंगा है। अगर जल घनत्व के हिसाब से बोलें तो ब्रह्मपुत्रा है। जैसे हिमाचल में जो सबसे लंबी जो वो थ्री ट्वेंटी किलोमीटर सतलुज है, लेकिन जल घनत्व के हिसाब से बोले तो चिनाब है। तो वैसे ही गंगा सबसे लंबी हुई, जल घनत्व के हिसाब से ब्रह्मपुत्रा जो वो हमारे इंडिया की सबसे बड़ी नदी है। एशिया की पूछे तो यंगस्टे जो वो चाइना में है, ठीक है। एक बहुत interesting question, roof of the world, दुनिया की छत जो वो किसको बोला जाता है? दुनिया की छत बोल दो या संसार की छत जो भी है, ठीक है, तो ये जो वो किसको बोला जाता है? तो ये बोला जाता है पामीर नॉट को, ठीक है, पामीर के एन ओ टी, पामीर का पठार जिस जो आपने सुना होगा, ठीक है, पामीर नॉट. ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। एक जो वो फेमस माउंटेन की बात करें तो आपको बताया हिमालय जो वो हमारे एशिया में है, काराकोरम जो वो हमारे एशिया में पड़ता है, यूराल्स पर्वत आपने नाम सुना होगा, ये सभी एशिया में पड़ते हैं। एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि लेक बेकाल, लेक बेकाल, ठीक है, लेक बेकाल तो ये जो वो साइबेरिया में है, साइबेरिया रसिया में है, तो जो वो वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। ये क्वेश्चन भी पहले पूछा जा चुका है। वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक जो वो अगर कहीं पे है तो वो लेक बेकाल है जो कि रसिया में है, ठीक है। अब इसके बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। अगर हमारे आ, पूरे वर्ल्ड में जो वो पूरे अर्थ पर जो वो आपको पता है कि सेवेंटी परसेंट तो पानी है, seventy seventy one percent approx, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सेवेंटी परसेंट जो वो आ, कई जगह जो वो समुद्रों में होगा, महासागरों में होगा, या कई जगह फ्रेश वाटर भी होगा, ठीक है। तो इस सेवेंटी परसेंट का जो वो आ, अगर हम बात करें तो सिर्फ थ्री परसेंट ही जो वो फ्रेश वाटर है। अगर हम बात करें इस थ्री परसेंट में जो वो कितना परसेंट जो वो इस एक आ, लेक में है, ठीक है, इसी एक झील में जो वो फ्रेश वाटर लेक है, तो ये जो वो लगभग ट्वेंटी थ्री परसेंट इसका जो वो फ्रेश वाटर लेक जो वो इसी के अंदर ही है, ठीक है। ये था बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। एक जो वो ले, लेक सुपीरियर भी है, इसको भी आप याद रखिए। सुपीरियर जो कि कनाडा में पड़ती है, हमने जो वो जब उसके बारे में डिस्कस किया तो हमने देखा था लेक सुपीरियर, तो जो वो लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है एरिया वाइज, ठीक है, लेकिन ये एरिया वाइज है। ये ऊपर वाली जो हमने बात की साइबेरिया में बेकाल की, तो वो जो वो वॉल्यूम वाइज है, ठीक है, वॉल्यूम वाइज। तो ये जो वो एरिया वाइज है जो लेक सुपीरियर है, ठीक है, जो कनाडा में पड़ती है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। इसमें बहुत सारी कंट्री आ जाती है हमारे एशिया में, जैसे पाकिस्तान सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले तो इंडिया बोलना था मैंने, पाकिस्तान आ गया, ठीक है। इंडिया पाकिस्तान, चलिए दोनों लेते हैं, इंडिया पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान दोनों ही एशिया में है। इंडिया की कैपिटल नई दिल्ली है, पाकिस्तान की इस्लामाबाद है, रूपी चलता है दोनों में, ठीक है, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तानी रूपी चलता है। मालदीव जो वो हमारे एशिया में आता है, ठीक है। कुछ कंट्री जो कि मुझे याद आ रहा है वो आपको मैं बता देता हूँ जल्दी जल्दी से। मालदीव की जो कैपिटल है वो माले है, ठीक है, जहाँ पे रुपया चलता है, ठीक है। और एक म्यांमार हो गई, ठीक है। म्यांमार भी जो एशिया में है। श्रीलंका की कैपिटल, श्रीलंका हो गया, श्रीलंका कैपिटल कोलंबो है, कोलंबो या दूसरी कैपिटल इसकी जयवर्धनेपुरी कोटे है, ठीक है, यहाँ पे भी रुपी चलता है, ठीक है। यूएई जो वो हमारे एशिया में पड़ता है, यूनाइटेड अरब अमीरात, अबू धाबी जो वो जिसकी कैपिटल है, दीरम जो वो जिसकी करेंसी है। एक वियतनाम हो गया जिसकी कैपिटल हनोई है, पूछा जा चुका है पहले। थाईलैंड हो गया जिसकी कैपिटल बैंकॉक है, ठीक है, बहुत सारे कंट्री है, ठीक है। जैसे अर्मेनिया हो गया, बहरीन हो गया, बांग्लादेश हो गया, ढाका, टका, ठीक है, ढाका उसकी कैपिटल है और टका जो उसकी करेंसी है। भूटान हो गया जिसकी कैपिटल थिम्पू है, यहाँ पे भी रुपी चलता है, चलेगा, ठीक है। लेकिन ये रुपी जो वो ये अलग अलग है, ऐसा नहीं है कि जैसे इंडिया में रुपी इसकी वैल्यू है वैसे अलग अलग वैल्यू है इनकी, ठीक है। ब्रुनई जो वो पड़ता है, ब्रुनई की कैपिटल जो वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, B R U N N E I S I, ठीक है। ब्रुनई की कैपिटल है बंदर सेरी बागवान, ठीक है, बंदर सेरी बागवान, तो इसको भी आप याद रखें। इसकी जो करेंसी है वो डॉलर ही है। एक कंबोडिया है, चाइना है जिसकी कैपिटल बीजिंग पूछी जा चुकी है। अच्छा, चाइना में जो वो दो करेंसी चलती है, ठीक है, एक तो युआन होगी वाई यू ए एन, ठीक है, और एक जो वो रेनमिनबी होगी, renminbi M I N B I, ठीक है, तो ये दोनों चलती है करेंसी, ठीक है। कंबोडिया हो गया, चाइना हो गया, इंडिया की हमने बात कर ली। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की कैपिटल कई बार पूछी जा चुकी है। इंडोनेशिया की कैपिटल है जकार्ता, ठीक है, J A K A R T A, Jakarta. यहाँ पे भी रुपया चलता है, रुपया, ठीक है। ईरान, ईरान की कैपिटल तेहरान है, इराक की कैपिटल बगदाद है। इजराइल, इजराइल पूछा जा चुका है पहले, इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम, जापान की टोक्यो होगी, जॉर्डन की जो वो करेंसी जो वो दिनार है, ठीक है। आ, कोरिया हो गया, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, ठीक है, सियोल हो गई साउथ कोरिया की कैपिटल। कुवैत, यस कुवैत भी आता है, कुवैत जो वो कुवैत सिटी होगी, इसकी दिनार चलता है यहाँ पे। किर्गिस्तान होगी जिसकी कैपिटल बिश्केक है, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चन जो वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, सॉरी बाकी क्वेश्चन नहीं, बाकी जो यूरोप बचा हमारा, यूरोप को जो नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। मुझे थोड़ा सा अभी आ, बीच में काम पड़ गया, नहीं तो हम दोनों ही जो इसी पार्ट में डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन यूरोप भी काफ़ी एक बड़ा कॉन्टिनेंट है, उसमें भी काफ़ी सारी कंट्रीज़ को जो वो देखना पड़ेगा। तो ये जो मैंने कंट्री जो वो यहाँ पे बताई, उनको जो आप कैपिटल भी याद रखेंगे, करेंसी भी याद रखेंगे, क्योंकि यहाँ से पूछा जा चुका है question. Okay, thank you and have a nice day.